हेलो फ्यूवर्स अंबोक्सिंग इंडिया में आप सब का स्वागत है और में हमरान आज बरे पास विजू डिवाइस है यह समसंग ग्लेक्सी एफ 14 5G स्मार्फोन काफी कमल की डिवाइस या बहतरीन फीचर्स के साथ में इंडियान मार्केट में समसंग के दरफ से समसंग ग लेक्सी एफ 14 5G स्मार्फोन को करते हैं बोक्सिंग जानते हैं इसी समार्फोन के बारे में डीटेज में फोन की स्पेसिफिकेशन प्राइस और इस स्मार्फोन को अनबोक्सिंग करके ओनेस्ट रिव्यू रिखेंगे और बोक्स कुछ इस सरी किसे नजर आता है चारो 15W फासिन सपोर्ट इतना कुछ इसी स्मार्फोन में डेफिनेटली दिया गया है बजट रेंज के इसाब से काफी एच्छा स्मार्फोन बन जाता है और इसी स्मार्फोन में 4GB रैम है 64GB इंटारेल स्टॉरज इसके लगा अगर आपको चाहिए 6GB 128GB 4GB 128GB अलग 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 इसी स्मार्फोन को समसंग लेक्स एफ और इन 5G स्मार्फोन को अन्बोक्स कर लेते हैं उससे बहले आपने चनल को सब्सक्राइब निए के प्लेज सब्सक्राइब करें बेल नोटिफिकेशन कौन करके रखिएगा और यहाँ जो शिल हिससे ब्रेक कर दिया है और बॉक्स जुका है अन्बोक्स और जैसे ही अन्बोक्स करते हैं उपर यहाँ एक सेक्षन जिसमें सिमेजेक्टर इसके अंदर डॉक्मेंटेशन है और यह रहा दूस्तों समार्फोन समसंग लेक्स एफ और मेरे पास इसी स्मार्फोन की डार्क रेड कलर है इसके लावाँ सिल बार लाइट ग्रीन ब्लैक अलग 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 कलर भी इसी स्मार्फोन में है बाकि कुछ भी नहीं है बॉक्स के अंदर सिर्फ यही स्मार्फोन देखनों को मिल जाता है समसंग लेक्स एफ और इन 5G बॉक्स के अंदर ना ही चौट जर ना ही टाइप सी केवल दिया गया है लेको यहाँ तो चल्रीट लेका है तो यहां पर एक क्रण द्रीड का नाधर प्लास्ट एक जान कर दाब तरह समसंग के मामने करेंड में कुछ इस तरीके से नजह रहा है प्लास्टिक बैक भॉडी के साथ यह स्मार्फोन की बैक बोडी हैं प्लास्टिक फ्रेम ये डिवा स्मार्टफोन में दिया गया है जो पावर वटेंग के साथ में और कुछ इस तरीके से हमें लेफ साइड की फ्रेम देखने को मिल रहा है और निचे के तरफ देखा जाए स्पीकर गिल्ट टाइप सिपोर्ट माइक्रफोन 3.5 मेमोरियो जेक है और उपर की तरफ देखा जाए स्मार्टफोन जाता है तो ऑफर वेट के ऊपर बात करो 202 ग्राम इस फोन की यह तोड़ा सा वेट ज्यादा है और 9.1 mm तिकने सके साथ यह डिवाइस है तो लाइट वह तं तिन डिजाइन नहीं है इस स्मार्टफोन की वैसे मैं आपको इसी स्मार्टफोन के लुक्स डिकेसा लगा नीचे कॉमेंट सेक्षिन पे जरू बताइए अगर आपको यह कलर नहीं चाहिए तो अलग अलग कलर आप चूज कर सकते हो ग्रीन में भी यह डिवाइस इवालेवल है ब्लेक में भी है इसका जो कलर है डार्क रेड जो यहाप अनबोक्सिंग करके आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूं डिवाइस को और बाते करते हैं बाकी स्पेसिफिकेशन के उपर और इसी स्मार्टफून की जो यहाप डिस्प्ले है इसके उपर चलिए दियान देते हैं और यहाप देख सकत सब्सक्राइब करते हैं तो यहाप देखने में लग रहा है काफी पड़िया है वाटरब नौच के साथ इस स्मार्टफून की डिस्प्ले है तो डिस्प्ले अच्छा है लेकिन नीचे की तरफ देखा जाए बेजल वगरा काफी बड़ा-बड़ा यहाप दिया गया है वह लेकिन जो एक्सों मेलेगा अच्छा देखने को मिल जाएगा candy लेक्ता है बढ़िया यहाप पर पॉफॉर्म करकता हूँ असरा आता है और अच्छा एए-ग़ा प्रफॉर्म्यक्ति रेटर्आब से 20 से शुरू हए जाता है इसकल आपको चाहिए जो ब히्यांट को चाहिए यह उस्सriminणlands के थे तरhof से प्रस्टे इस्तमल के आगये हैं जो parohari आ गया है काफी का म這些 यहांट को परफॉर्म करता यहroit रर आएगा 2生 ena साथ में यहां पर exynos 1330 प्रोस्टर इस्तामाल के आगए है सब्सक्राइब का नाम है जो प्रोस्टर है काफी कमाल की डेफिनेटली यह प्रोस्टर होगा यहां पर सब्सक्राइब को बनाग यहां पर यहां पर नहीं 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 यहां पर छाजिंग के पर दिया गाया है सिर्फ phone दिया गया है तू definitely यहाँ पे भी बहुत कुछ कमी महसूस होता है इसी स्मार्फोन में साइड में उटे fingerpin scanner और चलिए इसे set करते हैं और देखते हैं किस तरीके से perform करता है यह device और यहाँ पर देख सकते हैं और अब किस तरीके से perform करता है देखिए देख सकते हैं और जो फिंगर पर इसके स्केनर करता हुआ नजर आता है इसी स्मार्फोन में और डिवाइस के प्राइस से रेंज के इसाप से बहुत कुछ कमी है मैं आगे इस वीडियो में बताऊंगा ब प्रेमरी प्राइमरी केमरा दिवाइस में डिया अब धकैमराल में ऐक्रश्व में के लिए test से था पोट्रेड और यहां पर फोडू वीडियो यह कुछ ऑप्शन अवालेवल है इतना ज्यादा कुछ खास फीचर्ट यहां पर के मामले में नहीं दिया गया है एड़ स्मार्टफॉन में जो यहां पर कैमरा रिजाल्ट है यहां पर देख सकते हो ठीक टाक है इसी इस जो सब्सक्राइबारे में और क्च ईश्ख सब्सक्राइब कर रिएज तिन दॉस्त बोल्न तो तीन अलग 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 प्राइस रेंज के इसाब से यह डिवाइस मार्केट में वालेवल है 16500 में आपको सिर्फ 4GB 64GB ROM मिलता है और यहाँ पे 4GB RAM मिलता है और डिवाइस में यहाँ पे Exynos 1330 जो 5G chipset दिया गया है बस 5G है यही है लेकिन परफोर्मेंस के मामले में इतना ज्यादा बेटर नहीं रहेगा 50 प्लस 2 प्लस 2 मेगा बिक्सल का DLDR केमरा ठीक टाक ओके परफोर्म करता हुआ यहाँ पे हमें नजर आया दोड़न मेगा बिक्सल का सेलफी कैमरा 6.6 इंचे का Full HD प्लस स्क्रिन है 90 हर्ज रिफ्रेश रेड के साथ में तो एक अच्छा क्वालेटी का डिस्प्लेटी में कहूंगा कलर वगर काफी बढ़िया है डिवाइस में 5000 मिली एंपिरर का बेटरी दिया गया है 15 वाट फासिंट दिया गया है जहाँ आपको 16,500 17,000 में अच्छा यहाँ पे 33 वाट 65 वाट चार्जिंग सपोर्ड मिलता है लेकिन यहाँ पे सिर्फ आपको 15 वाट मिल रहा है वह भी चार्जर एंड यहाँ डाटा के डिवाइस के इसाब से यह डिवाइस आपको कैसा लगा नीचे कॉमेंट सेक्षन पे जरू बताइए और यहाँ पे डिस्प्ले भी आप लोग ने देखा बड़े बड़े वजल के साथ यह पे डिस्प्ले हमें नसर आया तो बहुत कुछ कमिया है प्राइस रेंज के कर किया है उम्मिद है आप सबको यह वीडियो जुरू बसंद आगा अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो ब्लीज वीडियो के लिए चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं गया नीचे दिये गए यहाप वाइट बिटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजि कर दो